तो एज we know कि हम Kaichi Dham पहुँच चुके हैं और Kaichi Dham पहुंचकर सबसे पहले तो मैं पहुँची अपने गेस्ट हाउस। और इस गेस्ट हाउस की सबसे अच्छी बात ये थी कि ये मंदिर के बिल्कुल सामने था और भला मंदिर के इतने पास रहना कौन पसंद नहीं करेगा। और हाँ, लाइफ में पहली बार मैंने ये संतरे के पेड़ से संतरा तोड़ कर खाया। It was such a beautiful experience. यहाँ थोड़ा आराम करने के बाद हम फाइनली पहुँचे मंदिर में दर्शन के लिए। जब आप इतने सारे वीडियोस एंड फ़ोटोज़ में इस मंदिर को देख चुके होते हो एंड उसके बाद फाइनली इस मंदिर में पहुँचते हो, वो खुशी एक अलग ही खुशी होती है। इस मंदिर के पास से जो आप ये नदी बहती देख रहे हैं, ये नदी है कोसी नदी। और जैसे ही आप इस मंदिर में एंटर करेंगे आपको ये बोर्ड दिखाई देगा जिस पे लिखा हुआ है, आप श्री भगवान के दरबार में प्रवेश कर रहे हैं, कृपया इसकी पवित्रता एवं मर्यादा का ध्यान रखें। और मुझे लगता है कि हम ऐसा तभी कर सकते हैं जब हम इस मंदिर के नियमों का पूरे दिल से पालन करें। जैसे कि सबसे इम्पोर्टेंट मंदिर का नियम ये है कि मंदिर के अंदर आप वीडियो शूटिंग ना करें, और मैंने इस नियम को फॉलो किया, तो इसीलिए I am sorry मैं आपको अंदर का वीडियो नहीं दिखा सकती। और बाबा के दर्शन के लिए मंदिर तो आना ही पड़ेगा ना। मंदिर से दर्शन करने के बाद हमने सोचा क्यों ना आसपास की मार्केट को भी देखा जाए, जो कि मंदिर से निकलने पर लेफ्ट हैंड पर आपको मिलेगी। कुछ आगे बढ़कर हमें एक घर दिखा जिसमें गुलाब की इतनी सारी वैरायटीज़ थी कि it was so amazing to watch them. यहाँ की मार्केट में आपको बाबा की फ़ोटोग्राफ्स एंड कुछ कंबल भी मिल जाएँगे। एक्चुअली कंबल बाबा को चढ़ाया जाता है और वही कंबल आपको प्रसाद रूप में वापस दे दिया जाता है। उस कंबल को लाकर आप अपने पूजा स्थान पर रख सकते हैं। और ऐसा माना जाता है कि अगर कोई बीमारी या परेशानी होती है और अगर आप उस कंबल को ओढ़ते हैं तो उस बीमारी और परेशानी से मुक्ति मिल जाती है। कुछ आगे बढ़ने पर हमें दिखी ये गर्मा-गर्म चाय और पकौड़ों की दुकान, और हम भी गरम-गरम चाय पकौड़ों का मज़ा लेने के लिए यहाँ बैठ गए। और इस दुकान के सामने मुझे बहुत सुंदर सा होम स्टे दिखा। फिर मुझे पता चला कि ये होम स्टे बाबा के भक्त के बेटे का है। और ये आ गए हमारे गरम-गरम चाय एंड पकौड़े। सर्दियों के दिनों में अगर आपको चाय और पकौड़े मिल जाएं फिर और क्या चाहिए। और इसके बाद वापस चल पड़े हम अपने रूम की तरफ और वहाँ जाकर हमने किया थोड़ा सा आराम। और हाँ, मैं आपको बता दूँ कि ये था मेरे रूम का व्यू। कुछ देर आराम करने के बाद हम वापस मंदिर गए ताकि हम शाम की आरती को देख सकें। लेकिन जब आरती के बाद वापस आए तो पूरा अंधेरा हो चुका था। और हाँ, मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दूँ कि यहाँ पर मंदिर का गर्मियों में खुलने का समय सुबह छः से शाम के सात बजे तक है और सर्दियों में ये समय सुबह सात बजे से शाम के छः बजे तक रहता है।
जनवरी की इस कड़कड़ाती ठंड में भी श्रद्धालुओं की संख्या में कोई भी कमी नहीं थी। चाहे दिन हो या रात, यहाँ पे बस यही लगता है कि हर समय एक मेला ही लगा हुआ है। मंदिर में आरती करने के बाद और प्रसाद लेने के बाद जब हम मंदिर से बाहर निकले तो इस कड़कड़ाती ठंड में चाय का याद आना तो लाजमी है। लेकिन जब यहाँ से बाहर निकलकर वापस मंदिर को देखा तो देखते ही रह गए। रात में ये मंदिर फिर से कुछ अलग ही दिखता है। और हम वापस निकल पड़े अपनी चाय की खोज में, जो कि ख़त्म हुई इस अनुपम रेस्टोरेंट में। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए जैसे ही हम ऊपर जाने लगे तो सबसे पहले जो हमने देखा वो थी बाबा की तस्वीर। जब हम अंदर गए तो अंदर का नज़ारा था कुछ ऐसा। I have not expected कि इतनी भीड़ होगी। फॉर्चुनेटली मुझे एक टेबल खाली दिखा। वहाँ से नज़ारा था कुछ ऐसा। ये है वहाँ का मेन्यू एंड मैंने वहाँ से grill sandwich and coffee order किया था and yes it was very tasty. अब ठंड भी काफ़ी बढ़ चुकी थी एंड रात भी काफ़ी हो चुकी थी, तो हमने वापस रुख किया अपने होम स्टे का। इस होम स्टे का नाम मारुति होम स्टे है और ये होम स्टे मंदिर के बिल्कुल सामने है। एक्चुअली नीम करोली बाबा के समय के जितने भी भक्त थे, अब उनकी जनरेशन्स यहाँ पर ये home stays and hotels run करते हैं। बाकी होम स्टेज़ एंड होटल्स मुझे मंदिर से दूर लगे और यहाँ पर ऑटो की फैसिलिटी नहीं होती है और मंदिर के बिल्कुल पास रहना कौन पसंद नहीं करेगा। तो अब मैं भी करती हूँ आराम और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe. Thanks for watching.